अमोनिया बनाने की जो हैबर विधि है, यह ली शातेलिए सिद्धांत पर आधारित होती है, जहाँ पर उच्च दाब है एवं कम तापमान है। और यहाँ पर जो उत्प्रेरक के रूप में प्रयोग किया जा रहा है Fe2O3 और साथ ही साथ उत्साहक के रूप में एलुमिना एवं मॉलिब्डेनम का प्रयोग किया जा सकता है। जो यहाँ पर दाब का मान अधिक रखा जाता है तो दाब का मान अधिक होने पर आयतन में कमी आती है तो अभिक्रिया अग्र दिशा की ओर अग्रसर होती है। और जैसे ही जैसे यहाँ पर तापमान में कमी होती है तो भी यह अभिक्रिया अग्र दिशा में अग्रसर होती है। यहाँ जो फ्लो चार्ट यदि हम देखेंगे हैबर विधि का, तो सबसे पहले देखिए यहाँ एक सबसे पहले शुद्ध एवं शुष्क नाइट्रोजन जो एक आयतन लिया जाएगा एवं हाइड्रोजन का तीन आयतन लिया जाएगा। इसे संपीड़ित किया जाता है बहुत अधिक दाब पर, उच्च दाब पर इसे संपीड़ित किया जाता है। 200 से 300 एटमॉस्फेरिक प्रेशर लिया गया है और संपीड़क कक्ष में इसे भेजा जाता है। संपीड़क कक्ष में बहुत अधिक दाब लगाकर इस गैस को संपीड़ित किया जाता है। संपीड़ित गैस को उत्प्रेरक कक्ष में भेजा जाता है। उत्प्रेरक कक्ष में उत्प्रेरक के रूप में Fe2O3 एवं उत्साहक के रूप में एलुमिना या फिर मॉलिब्डेनम लिया गया है और टेम्परेचर 700 केल्विन रखा गया है। यहाँ पर जो गैस उत्पन्न होती है, चूँकि यहाँ टेम्परेचर बहुत अधिक है और यह अभिक्रिया ऊष्माक्षेपी होती है, अत्यंत अधिक ऊष्मा उत्पन्न होती है, इसे शीतलक पाइप के द्वारा संघरित्र में जमा करते हैं और संघरित्र में यह द्रव अमोनिया के रूप में परिवर्तित हो जाती है। यहाँ भी कुछ अनरिएक्टेड नाइट्रोजन एवं हाइड्रोजन प्राप्त होते हैं। इस अनरिएक्टेड नाइट्रोजन एवं हाइड्रोजन को पुनः पंप की सहायता से उत्प्रेरक कक्ष, संपीड़क कक्ष में भेजकर अमोनिया प्राप्त किया जा सकता है। तो ये पूरी रूपरेखा है हैबर विधि के लिए, किस प्रकार से हैबर विधि के द्वारा अमोनिया प्राप्त किया जा सकता है। अमोनिया बनाने की हैबर विधि के समीकरण को यदि हम देखेंगे तो N two plus three H two is equal to two N S three, यहाँ दाब है 200 से 300 एटमॉस्फेरिक प्रेशर और ताप है 700 केल्विन और डेल्टा एच बराबर minus ninety two point two kilo joule per mole. तो माइनस में यहाँ पे डेल्टा एच का मान प्राप्त हुआ है, तो यह एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होती है और यह उत्क्रमणीय अभिक्रिया भी होती है। तो हैबर विधि एक ऊष्माक्षेपी एवं उत्क्रमणीय अभिक्रिया को दर्शाती है। तो ली शातेलिए सिद्धांत यही कहता है, जहाँ दाब बहुत अधिक हो, तापमान कम हो, तो अभिक्रिया अग्र दिशा की ओर अग्रेसित होती है। और यहाँ जो उत्प्रेरक लिया जाता है, अभिक्रिया की साम्यावस्था की दर को बढ़ाने के लिए उत्प्रेरक और साथ में उत्साहक को प्रयोग किया जाता है। उत्प्रेरक की क्रियाशीलता को और बढ़ाने के लिए उत्साहक का प्रयोग किया गया है।
अमोनिया के कुछ गुण को जानेंगे। अमोनिया एक तीक्ष्ण गंध वाली गैस होती है, रंगहीन गैस होती है। इसका जो बॉइलिंग टेम्परेचर होता है दो सौ उनचालीस दशमलव सात केल्विन है और मेल्टिंग टेम्परेचर एक सौ अंठानवे दशमलव चार केल्विन होता है। हाइड्रोजन बॉन्ड इसमें प्रेजेंट किस प्रकार से अमोनिया का जो नाइट्रोजन है वो दूसरे अमोनिया अणु के हाइड्रोजन के साथ मिलकर अंतर अणुक हाइड्रोजन बॉन्ड बना पाते हैं और ये संगुणित अवस्था में रहते हैं, तो इसलिए इसका क्वथनांक भी अधिक होता है और हाइड्रोजन बॉन्ड बनाने की प्रवृत्ति अधिक होती है, इसलिए ये जल में विलेय भी होते हैं, क्योंकि अमोनिया के अणु से H एवं H2O के ऑक्सीजन के मध्य अंतर अणुक हाइड्रोजन बॉन्ड का निर्माण होता है, इसलिए ये जल में घुलनशील होते हैं। अगला है इसमें क्षारीय गुण। तो जब अमोनिया को जल में घोला जाता है तो N H three plus H two O से बनता है एन एच फोर प्लस एवं ओ एच माइनस। तो जो यहाँ पर M N H four plus और ओ एच माइनस बना हुआ है उत्पाद के रूप में, तो यह अभिक्रिया एक उत्क्रमणीय अभिक्रिया को दर्शाती है। और यहाँ पर जो वियोजन, जो यहाँ पर केबी का मान है वो हम द्रव्य अनुपाती क्रिया के नियम के आधार पर ज्ञात कर सकते हैं। जो भी उत्पाद प्राप्त होते हैं उसके सक्रिय मात्रा एवं जो अभिकारक है उसकी सक्रिय मात्रा, दोनों के अनुपात को हम कहते हैं वियोजन जो स्थिरांक है उसका मान यहाँ पर बहुत कम प्राप्त होता है। तो इसका जो क्षारीय गुण होता है वो हम समझ सकते हैं कि इसमें लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है नाइट्रोजन में, तो यह एक लुईस क्षार की तरह व्यवहार करता है, इसलिए ये लुईस अम्ल को इलेक्ट्रॉन युग्म देकर एक इस प्रकार से यौगिक का निर्माण भी कर सकते हैं। एन एच थ्री से इलेक्ट्रॉन युग्म प्रदान किया जा रहा है बी एफ थ्री की ओर, तो इस प्रकार एक संकुल जैसा भी बनता है। अमोनिया की क्षारीय प्रवृत्ति को समझने के लिए हम इसकी क्रिया अम्ल से भी करवाते हैं। तो अम्ल से क्रिया करके यह लवण का निर्माण करता है। तो N H three plus H C L is equal to N H four C L का निर्माण होता है, अमोनियम लवण प्राप्त होता है। इसी प्रकार कई सारे लवण होते हैं, उसके हाइड्रोक्साइड के रूप में भी ये उसे अवक्षेपित कर सकते हैं। तो उसके कुछ उदाहरण देखिए, zinc sulphate plus two N H four O H is equal to zinc hydroxide यानी Z N O H whole twice plus N H four whole twice S O four. इसी तरह जो F E C L three है, F E C L three धातु का एक लवण है, उस पर जैसे ही अमोनिया की क्रिया कराई जाती है तो पहले तो आयरन के हाइड्रोक्साइड प्राप्त होते हैं और उसके बाद फिर F E two O three dot X H two O plus N H four C L प्राप्त होता है। तो एक गहरा भूरा रंग हमें दिखाई देने लगता है। तो यहाँ पर ये हाइड्रोक्साइड में पहले अवक्षेपित करते हैं और आगे चलकर ये ऑक्साइड भी कुछ धातुओं के लवणों से बना सकते हैं।
यहाँ चूँकि जो अमोनिया है उस पर एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, तो यह लिगेंड की तरह कार्य करते हैं। तो कई सारे धातु आयनों के साथ ये संकुल यौगिक का निर्माण कर सकते हैं। उन धातु आयनों की पहचान में भी ये सहायक होते हैं, जैसे कि कॉपर का या सिल्वर का जब हम परीक्षण करते हैं तो यहाँ पर एक संकुल यौगिक के रूप में यह इसे पहचान देती है। तो देखिए, सबसे पहले copper sulphate plus four N H four O H बड़े ब्रैकेट के अंदर C U N S three whole four बड़े ब्रैकेट क्लोज एस ओ फोर, तो इसका नाम होगा tetra amine copper second sulphate. तो इस प्रकार से एक संकुल बना जो कि नीले रंग का होता है, जो कि गहरे नीले रंग का होता है। साथ ही इसमें चार जल के अणु भी बनते हैं। सिल्वर क्लोराइड के साथ जब क्रिया होती है अमोनिया की, तो अमोनियम हाइड्रोक्साइड के रूप में अमोनिया क्रिया कर रहा है, यानी अमोनिया का यदि हम जलीय विलयन बनाते हैं तो वह एन एच फोर ओ एच होता है। तो जब ए जी सी एल की क्रिया एन एच फोर ओ एच से कराई जाती है तो भी एक संकुल बनता है। तो A G C L plus two N H four O H is equal to A G N S three whole twice और सी एल। तो यहाँ पर यदि नाम करेंगे इसका तो डाई एमीन सिल्वर फर्स्ट क्लोराइड और साथ में जल का अणु भी बनता है। तो ये एक रंगहीन यौगिक हमें प्राप्त होता है। ये भी एक संकुल यौगिक है, एक जटिल यौगिक होता है। तो जटिल यौगिक बनाने की क्षमता इसलिए ही है क्योंकि ये जो अमोनिया है यह एक लिगेंड की तरह कार्य कर रहा है, इसमें lone pair of electron present होता है। अब हम देखेंगे अमोनिया की संरचना। N H three, N H three में जो एन है वो S P three hybrid state में होता है। यहाँ पर चार S P three hybrid orbital बनते हैं। ये जो चारों S P three hybrid orbital होते हैं उसमें से एक में लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है और बाकी तीन यहाँ पर बॉन्ड पेयर होते हैं। तो वो बॉन्डिंग कर सकते हैं हाइड्रोजन के वन एस के साथ। तो हाइड्रोजन के वन एस के साथ जब अतिव्यापन करते हैं तो सिग्मा बॉन्ड फॉर्म करते हैं। और अमोनिया का जब निर्माण होता है तो यहाँ एक लोन पेयर प्रेजेंट है। तो V S E P R theory के आधार पर इस लोन पेयर के कारण इसका जो बॉन्ड एंगल है वह 109 डिग्री 28 मिनट से घटकर 107 डिग्री हो जाता है। चूँकि V S E P R theory में ये कहा गया है कि लोन पेयर लोन पेयर प्रतिकर्षण सबसे ज़्यादा है, फिर लोन पेयर बॉन्ड पेयर और सबसे कम बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर। यहाँ इसकी जो संरचना है वह होनी चाहिए थी चतुष्फल की, चूँकि यहाँ पर लोन पेयर प्रेजेंट है तो इसकी संरचना हो जाएगी पिरामिडी। अब हम अमोनिया के उपयोग के बारे में जानेंगे। अमोनिया का प्रयोग उर्वरकों के निर्माण में किया जाता है, जैसे ammonium sulphate, ammonium phosphate, urea, इन सभी में इसका प्रयोग किया जाता है।
बहुत ही महत्वपूर्ण एक औद्योगिक यौगिक है, जैसे नाइट्रिक अम्ल, इसके निर्माण में भी अमोनिया का प्रयोग किया जाता है। अमोनिया, द्रवीकृत जो अमोनिया होती है, इसका प्रयोग रेफ्रिजरेशन में भी किया जाता है। अब हम जानेंगे नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स। नाइट्रोजन कई प्रकार के ऑक्साइड बनाता है, क्योंकि यहाँ पर विभिन्न ऑक्साइडों में वो कई प्रकार के ऑक्सीडेशन स्टेट भी शो करता है, ये हमने कई बार देखा। सबसे पहले नाइट्रोजन के जितने भी ऑक्साइड्स हैं उनके ऑक्सीकरण अवस्था, उनके बनाने की विधि, उनके गुणों और संरचना के बारे में हमें जानना है। तो नाइट्रोजन के मुख्य रूप से हम जो ऑक्साइड देखेंगे वो सबसे पहला है हंसाने वाली gas N2O, nitrous oxide, NO nitric oxide, N2O3 nitrogen trioxide, N2O4 nitrogen tetraoxide और N2O5 nitrogen pentaoxide. और सभी में प्लस वन से लेकर प्लस फाइव तक ऑक्सीडेशन स्टेट दिखाई देता है। तो एक एक करके हम इसको जानेंगे। सबसे पहले हम लेंगे N2O, जिसे हंसाने वाली गैस या नाइट्रस ऑक्साइड भी कहते हैं। यहाँ पर नाइट्रोजन की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस वन होती है। N2O को बनाने के लिए अमोनियम नाइट्रेट को गर्म किया जाता है, जिससे N2O plus H2O प्राप्त होता है। ये जो N2O है यह रंगहीन है, गंधहीन है और ठंडे जल में विलय होती है, लेकिन गर्म जल में ये नहीं घुलती है। इसी प्रकार ये इसे हंसाने वाली गैस भी कहते हैं और यह उदासीन ऑक्साइड होता है। ये नीले और लाल लिटमस के रंग में किसी प्रकार से परिवर्तन नहीं करता है। N2O की जो संरचना है वो रेखीय होती है, क्योंकि NN के मध्य 113 पिकोमीटर है यहाँ पर और NO के बीच जो बॉन्ड लेंथ है वो 119 पिकोमीटर की होती है। तो ये एक रेखीय संरचना को दर्शाती है। दूसरा हम लेंगे नाइट्रिक ऑक्साइड NO। NO को बनाने के लिए फेरस सल्फेट एवं सोडियम नाइट्राइट की अम्लीय माध्यम में क्रिया कराई जाती है। तो समीकरण देखिए, two N A N O two plus two F E S O four plus three H two S O four is equal to F E two S O four whole thrice plus two N A H S O four plus H two O plus two N O. तो एच टू ओ यहाँ बैलेंसिंग करेंगे तो टू एच टू ओ होगा और इस प्रकार नाइट्रिक ऑक्साइड हमें प्राप्त होता है। नाइट्रिक ऑक्साइड भी रंगहीन होता है और जब इसे द्रवीकृत किया जाता है तो ये नीले रंग में परिवर्तित होता है। नाइट्रिक ऑक्साइड उदासीन होते हैं और ये अल्प विलेय होते हैं जल में और नाइट्रिक ऑक्साइड भी रेखीय संरचना को दर्शाता है। यहाँ N और O के बीच में 115 पिकोमीटर बॉन्ड लेंथ शो हो रहा है। नाइट्रिक ऑक्साइड की प्रकृति अनुचुंबकीय होती है क्योंकि यहाँ पर अयुग्मित इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। जब हम इसका मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल डायग्राम बनाएंगे तो हमें दिखाई देता है कि यहाँ अयुग्मित इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, इसलिए अनुचुंबकीय प्रकृति का होता है।
अगला ऑक्साइड है N2O3, nitrogen trioxide. N2O3 को बनाने के लिए 2NO plus NO2 मतलब नाइट्रिक ऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड की क्रिया कराई जाती है तो N2O3 बनता है। बहुत कम टेम्परेचर पर माइनस ट्वेंटी डिग्री सेंटीग्रेड पर यह प्राप्त होता है कि ये नाइट्रस जो एसिड होते हैं उसके एनहाइड्राइड के रूप में भी होते हैं। Two H N O two is equal to N two O three. तो एनहाइड्राइड जब हम कहते हैं इसका मतलब है कि जिस यौगिक से यह बन रहा है तो उसमें से जल का अणु निकल रहा है, इस कारण से N two O three बना। एच एन ओ टू से एक जल का अणु बाहर निकलता है और एन टू ओ थ्री प्राप्त हुआ। एन टू ओ थ्री की जो संरचना है तो कई सारे इसमें बॉन्ड लेंथ और बॉन्ड एंगल आपको दिखाई देता है। एन यहाँ हम इसे इस तरह से लिख सकते हैं ओ एन ओ, एन और एन के साथ एक बॉन्ड, फिर एन और ओ के साथ एक बॉन्ड है और हर जगह बॉन्ड लेंथ सबसे पहले एन के साथ जो दो ये बॉन्ड है तो एन ओ के बीच 121 पिकोमीटर है और यहाँ पर जो बॉन्ड एंगल है वो 130 है। और इसी तरह से ओ एन एन के मध्य जो बॉन्ड एंगल है वो है 117 डिग्री। एन और एन के बीच जो बॉन्ड लेंथ है वो है एक सौ छियासी पिकोमीटर। एन और ओ के बीच जो बॉन्ड एंगल है वो 105 डिग्री। इसी तरह से एन और ओ के बीच जो बॉन्ड लेंथ है 114 पिकोमीटर। तो ये पूरी संरचना जो है वो समतलीय होती है। अगला है N two O four nitrogen tetraoxide. Nitrogen tetraoxide को बनाने के लिए लेड नाइट्रेट को गर्म किया जाता है। तो जब लेड नाइट्रेट को गर्म करते हैं एक भूरे रंग की गैस प्राप्त होती है। तो जो एन टू ओ फोर है वो एन ओ टू का ही एक डाइमर होता है, वही डाइमराइज होकर के एन टू ओ फोर बनाता है। तो लेड नाइट्रेट यानी यहाँ पर two P B N O three whole twice is equal to four N O two plus two P B O plus O two. तो लेड नाइट्रेट को जब गर्म करते हैं तो यहाँ एन ओ टू प्राप्त होता है। जो एच एन ओ थ्री और एच एन ओ टू है इसके ये एनहाइड्राइड के रूप में होते हैं, यानी ये मिश्रित जो ऑक्सो एसिड्स हैं नाइट्रोजन के, इसका ही ये एनहाइड्राइड के रूप में यह देखा गया है। तो H N O three plus H N O two से भी एन ओ टू मिल सकता है क्योंकि ये इनका ही एनहाइड्राइड होता है। तो यहाँ पर एक एच टू ओ निकलता है और एन ओ टू प्राप्त होता है। ये अम्लीय होते हैं क्योंकि इसमें देखिए ये नीले लिटमस को लाल लिटमस में परिवर्तित कर रहा है, तो अम्लीय प्रकृति होती है इस ऑक्साइड की। और साथ ही साथ इसको सिद्ध करने के लिए आप देखिए अगर हम इसकी क्रिया क्षार से कराते हैं तो ये लवण बनाता है। तो two N O two plus two N A O H is equal to N A N O two यानी सोडियम नाइट्राइट बनता है और साथ में सोडियम नाइट्रेट भी बनता है और जल का अणु बनता है। एन N2O4 की संरचना जब हम देखेंगे तो अलग-अलग बॉन्ड एंगल एवं अलग-अलग बॉन्ड लेंथ हमें दिखाई देता है। यहाँ पर देखिए ओ एन ओ, तो इनके मध्य जो बॉन्ड एंगल है 135 डिग्री है। एन एन में जो बॉन्ड लेंथ है 175 पिकोमीटर, एन ओ के मध्य यहाँ पर जो बॉन्ड लेंथ है वो 121 पिकोमीटर होती है। यहाँ जब ये डाइमेराइज होती है तो टेम्परेचर कम और टेम्परेचर अधिक करने पर इसकी जो अवस्था है वो किस प्रकार चेंज हो रही है देखिए। डाइमेराइज किया जाता है, यह भूरे रंग की गैस होती है और यह रंगहीन में परिवर्तित होती है N2O4। यहाँ पर डाइमेराइज होकर के यह NO2 N2O4 में परिवर्तित हो रही है जो कि सॉलिड स्टेट में है। अगला है N2O5, nitrogen pentaoxide. Nitrogen pentaoxide को बनाने के लिए फास्फोरस के ऑक्साइड की सहायता से हम इसे बना सकते हैं। तो नाइट्रिक अम्ल की क्रिया जब फास्फोरस पेंटाऑक्साइड से कराते हैं, four H N O three plus P four O ten is equal to four H P O three plus two N two O five, तो यहाँ पर ये प्राप्त हुआ नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड। ये जो नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड होता है इसका नेचर है ये क्रिस्टलीय प्रकृति के होते हैं, जल में विलेय होते हैं और ये भी एच एन ओ थ्री के एनहाइड्राइड होते हैं। अर्थात जब इस एच एन ओ थ्री या नाइट्रिक अम्ल से जब जल का अणु बाहर निकल जाता है तो एन टू ओ फाइव यानी नाइट्रोजन पेंटाऑक्साइड प्राप्त होता है। इसकी प्रकृति भी अम्लीय होती है, यह भी नीले लिटमस को लाल लिटमस पत्र में परिवर्तित कर सकते हैं। ये अम्लीय प्रकृति के होते हैं इसलिए क्षार से क्रिया कर सकते हैं। तो N two O five plus two N A O H is equal to two N A N O three यानी सोडियम नाइट्रेट बना और जल का अणु बनता है। तो चूंकि यह अम्लीय प्रकृति के होते हैं, क्षार से क्रिया करते हैं तो लवण का निर्माण कर पाते हैं। इसकी संरचना देखिए, O N O N O N और इधर भी एन के साथ दो ओ लगा दिए। तो यहाँ जो एन और ओ के बीच बॉन्ड लेंथ है वो है 157 पिकोमीटर। यहाँ एन ओ एन के बीच जो बॉन्ड एंगल है वो है 112 डिग्री और ओ और एन के बीच जो बॉन्ड लेंथ है वो 119 पिकोमीटर और इधर ओ एन ओ के मध्य जो बॉन्ड एंगल है वो 134 डिग्री। तो इस प्रकार से N2O5 की संरचना में भी हम देख रहे हैं कि कई प्रकार के बॉन्ड एंगल और कई प्रकार से बॉन्ड लेंथ दिखाई देते हैं और इसी कारण इसकी संरचना भी परिवर्तित हो जाती है और ये विभिन्न प्रकार के अनुनादी संरचनाओं को दर्शाते हैं। इसे हम इलेक्ट्रॉनिक संरचना के रूप में भी समझ सकते हैं।